हलो एबरिवन आज है आठ माई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अदानी ग्रूप के बारे में देखें अदानी ग्रूप अफ कम्पनीज अगर आज के दिन में देखें तो काफी बड़ी गिरावट दिखा रही है जबकि सेंसेक्स अगर हम देखें तो पास्सो अंग की बढ़त पे ट्रेड कर रहा है बाजार खुलते ही लेकिन अदानी के शेर्स अगर देखें तो एंटरप्राइस दो परसंट तक तूट चुका है पाफर की रिजल्ट अच्छी आए थे शांदा नतीजे थे लेकिन उसके बावजूद एक से ए्परसंट के गिरावट है ग्रीन की बात करें तो अदानी ग्रीन के भी बहुत अच्छे रिजल्ट थे लेकिन उसके बावजूद भी ये आज 4% की गिरावट पे ट्रेड कर रहा है विलमर देखो तो यहाँ पर भी 1% की गिरावट है अदानी गैस हाला कि रिजल्ट्स काफी खराब थे इनके तो 5% की गिरावट बनती भी और रिजल्ट्स के बाद लगातर गिर रहा है अदानी गैस का शेर पोर्ट की बाद के तो यहाँ पर नहीं तेजी है नहीं गिरावट है लेकिन पोर्ट मुझे रहत है कि अच्छी कंपनी जरूर है लेकिन अभी उस लेवल पर जाके फसा हुआ है जहां से रिबॉर्ट बहुत कम नजर आ रहा है ट्रांस्मिशन के बाद के तो 5% की गिरावट है एंडी टीवी एंडी टीवी देखो मैं इस पे तो दाव नहीं लगाँगा क्योंकि यह highly volatile है और अभी भी देखा जाए तो उतना वर्थ नहीं लगता है मुझे लेकिन अम्बू जए एक लौती कंपनी जिसमें आज दो परसंट की तीजी देखने को मिल रही वीडियो में बात्चीत करेंगी कि आखिर अधानी ग्रूप में क्या चल रहा है और मौके बन भी रहे है कि नहीं और बनेंगे तो कहां पर बनेंगे और कौन सी कंपनी जो है जिस पर आपकी नजर होनी चाहिए वीडियो को शुरू करूँ से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बाद में गिरा फिर एक तेजी आई अब फिर से गिर रहा है देखो मैं पहले भी बोल चुका हूँ मैं अब भी कहूंगा कि मुझे लगता है कि अगर आपको एंटरप्राइज में खरीदारी करनी है तो एक हजार साथ सो से लेकर एक हजार आठ सो का जो रेंज है वहाँ पर आपकी नजर होनी चाहिए अगर वहाँ पर यह मिलेगा तो डिफिनेटल अटरेक्टिव मौके बनेंगे खरीदारी को लेकर क्योंकि एक स्ट्रॉंग सपोर्ट है एक हजार सो दस रुपे पर क्योंकि जहां पर जी-क्यू-जी पार्टनर्स ने खरीदारी करे थी बड़ी कॉंटिटी एड करे थी और देखे जो हिंडन बग की रिपोर्ट का डेमेज होना था वो हो चुका है अब मुझे रहता है कि अदानी जो है ना वो दीरे-दीरे अपने करजे को चुकाने के लिए पीछे है फ्रम थ्री जैपनीज बैंक्स और ये बड़ी बात है बड़ी बात है और अक्वर्णि सोर्स देखो ये सोर्स के जरीए आते हुई अपडेट्स है ठीक है कोई ग्रूप ने कंफर्म नहीं किया है थ्री बैंक्स और नॉट इन करण लेंडर टू देखो अभी ये जो तीन बैंक्स है वो अभी उन्होंने अभी तक अदानी को पैसा दिया नहीं है तो ये नए लोग है ठीक है तो देखते हैं कि क्या होगा और हाला कि इनको और न्यू प्रोजेक्ट के लिए जो रिफिनांसिंग होगी और हाई कोस डेट्स वगेरा उसके लिए भी यहां पर इनको इवन जो एक्सपांशन को लेकर है सिरीज ओव एक्सपांशन प्लान है उसको लेकर भी पैसा वो इनसे उठा सकते हैं तो देखते हैं कि क्या होगा ओवरल लेकिन बहतर चीज़ साइए बहतर चीज़ से अगर ऐसा है तो और देखते हैं और कंपनी की बारे में अगर में बात को एंटरप्राइस की तो जब से हिंडिन बग की रिपोर्ट आई है अगर आप देखो तो सत्रा सो अठा सो के आसपास एक सपोर्ट तो बन रहा है तो कि लंबे समय से यहां पर यह अटका है गिर नहीं रहा देखो पहले गिर रहा था सोला सो तो गया लेकिन जीक्योजी पार्टनर आये थे और एक हजार चार सो रुपए के आसपास बाई कर दिया उन्होंने और उसके बाद अगर हम देखे तो तेजी लॉट आई है हाला कि उतनी बड़ी रफ्तार नहीं आई है लेकिन हाँ संभलता हुआ जरू नजर आया और जो रिजल्ट बे आया है वो इतने खराब नहीं है जहां तक बात करें पावर की 235 के आसपास ट्रेट कर रहा है और अदानी पावर के जो रिजल्ट है वो काफी शांदार से यह पांच हजार दो सो चालीस करोड से भी ज्यादा का इनका प्रॉफिट था और यह बड़ा प्रॉफिट है और देखा जाए तो अब तक का सबसे हाइस क्वाटरली प्रॉफिट है यह लेकिन फिर प्रॉफिट है क्योंकि इससे पहले देखो रिजल्ट से पहले यह भाग चुका था वन एटी सेवन से लगातर भाग चुका था तो नतीजे के बाद कि प्रॉफिट बुकी मैं कहूंगा कि यहां पर देखने को मिल रखी है दूसरी और हाला कि जो जहां तक बाद है खरीद देखने को मिलेगी और यही वज़ा है कि अभी मार्केट जो है न वो और लीडी दो-तिन महीने आगे का सोच के चलता है तो जैसे ही अप्रिल मै आएगा न यहां पर आपको एक गिरावट देखने को मिलती है मैं जून में गिरावट देखने को मिलती है क्योंकि जहां से ब प्रोजेक्ट है कंपनी के पास और आने वाले दौर में और प्रोजेक्ट मिलेंके इनको और जहां करा इसा वह बड़ा checkingे दे रही है जिस प्राइस पे 2021 में खरीदते थे उससे कई जादा बड़ी प्राइस पे 2022 में बिजली खरीदी गई है और यही वज़ाए कि कंपनियों का फाइदर जो कंपनी है वो अपनी कैपसिटी को बढ़ा रहे हैं कि जितना बढ़ाएंगे उतना चापेंगे पैसा और अ हाँ पर कुछ मामला गडबड होता है तब थोड़ा से संबल के रहने की बात होगी यहां पर और जहां तक बात करें एक और कंपनी ग्रीन की कंपनी अच्छी है अपनी कैपसिटी के उपी नहींने काफी हद तक बढ़ाया है और सरकार से सब्सूर्डिर भी काफी अच्छी मिल रही है इनको और रिजल्ट जो आए हैं वो बहुत ही शानदार थे लेकिन नतीजे के बाद अगर आप देखो के तो यहां पर भी सेम केस था नतीजे से पहले भाग गया था यह बाद में गिरना शुरू हो गया तो सेम चीस पावर में हो रही है तो कोई हरानी वाली बा ठीक है ना जाए क्या ही फरक पड़ता है दूसरी भी कंपनिया है मार्केट में लेकिन हाई रिस्क पे खरीदारी करना मुझे उतना वर्थ नहीं लगता है इसके बाद अधानी विलमर पसंद है मुझे यह कंपनी मैं बोल चुका हूँ कई बार के 350 से 400 रुपे की बीश में मिले खरीदारी कर सकते हो आप यहां पर लेकिन थोड़ी सी कौंटिटी एड़ करना है क्योंकि अगर मालों के बाजार में थोड़ी सी और गिरावट आती है तो आपको नीचे के लिए पर एड़ करने की जरूत पड़ेगी तो 300 से 350 के रेंज में आपको एवरेज करने के है वो भया एड़ीबल ओयल पर सबसे जादा है तीक है जाद रेंगी वहीं से आता है और अभी हाल फिलहाल में सरकान ने बोला है कमपनियों को कि भया दाम घटाओ और घटाए हैं अदानी विलमर ने पर लीटर 5 रुपे तक के दाम घटाए हुए हैं और पतांजली के यहां पर तो देखते हैं क्या होता है लेकिन हाँ डॉमिनेट कर रहा है इस सेग्मेंट में यह और डिपेंडेंसी हाइली है और कहीं न कहीं कोशिश कर रही है यह कमपनी के राइज और बाकी सेग्मेंट में भी अपने आपको और बड़ा बनाने की कोशिश जा रही है इन तो अब देखता नहीं है हम गिरता ही रहता है यह और इसलिए मैं अभी देखो तो एक महिने में भी अगर हम देखे तो नेगेटिव में है यह तो अभी के लिए मेरी अदानी गैस में अवोइट करने की सलाह है और जहां तक पोर्ट के बात करें मेरी खुट की यहां पर ना रहे हैं खरिदारी के क्योंकि यह पहुँच चुका है जहां से गिरा था तो हिंडन बग की रिपोर्ट का कोई असर नहीं हुआ यह आप कह सकते हो यहां पर जबकि बागी कंपनी अभी भी गिरी हुई है तो वापस से गिरा वापस संभल रहा है यह लेकिन फिर भी मैं एंडी टीवी जो फिलहाल में खरिदारी है इनकी देखो एंडी टीवी अब समझो भले ही कहां से गिर करा है यह पांस सो पैतालीस लगातर गिरा है अटेम्ट किये है चोटे मोटे बीच में लेकिन फिर भी गिरा है यह और अभी भी आगर आप देखो तो नीचे की तरफी नहीं हुआ है fundamental शुरुवाती दोर में तीजी थी कि खबर थी कि अधानी आ रहा है अधानी आ रहा है तो तीजी थी यहां पर बाद में गिरिया अगर आप इनके quarterly results देखोगे तो सेम है उतने ही है कुछ changes नहीं हुए है जब जित उतने ही है जब दस जब सुरी तीस पर ट्रे खरीदारी की 350 रुपए की आस-पास का लेवर मुझे यहां पर पसंद आता है और देखो यह जिस sector से यह belong करते है वहाँ पे ups and downs काफी जादा आपको देखने को मिलती है और बड़े-बड़े players और competition और जादा गहरी होती जाएगी future में तो नजर रहनी चाहिए अधानी को लेकर कई सारी updates आ रही है और उनमें से कुछ बड़ी-बड़ी updates भी है और सबसे बड़ी बात यहां पर यह है कि March quarter में काफी लोगों ने अधानी में निवेश किया है जब अधानी के शर गिर रहे थे तो retail investor ने भी बहुत बड़ी quantity में खरीदारी करी है retail investor bought अधानी group stock worth 11,29 in the quarter ended March retail investor ने 11,300 करोड के आसपास के अधानी के stocks खरीदे हैं March quarter में और यह बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है कि retail investor बरूसा कर रहे हैं और देखो अधानी group अपने आप में इतना बड़ा group है कि कहीं न कहीं इतनी जल्दी बरबात तो नहीं होगा वापस से यह regain करेगा ल कोँगा आपसे नजर होनी चाहिए company के ऊपर अच्छी company के ऊपर नजर रखो जिसके बारे में मैंने वीडियो में आपको बताया उन company के ऊपर नजर रखो उस target के ऊपर नजर रखो ज्यादा महंगा भी buy करने के जरूद नहीं है वीडियो को यहीं पैंड करूँगा पसंद